मुस्लिम बच्चे को थप्पड़ लगवाने वायरल वीडियो पर बोले वरिष्ठ पत्रकार Ravish Kumar, right wing trolls हुए एक्टिव, किया नया दावा। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से एक वीडियो वायरल हुआ। इस वीडियो में एक महिला टीचर अपनी क्लास के एक छात्र को दूसरे बच्चों से थप्पड़ लगवा रही है, सिर्फ़ इसलिए क्योंकि वो मुस्लिम समुदाय से आता है। मामला ज़िले के नेहा पब्लिक स्कूल का है। लड़के से इतनी गलती हुई वो होमवर्क करके नहीं लाया था, लेकिन आरोपी टीचर तृप्ता त्यागी ने उसे उसके समुदाय की वजह से सजा देने का फैसला कर लिया। उसके साथ हुए दुर्व्यवहार का वीडियो सामने आने के बाद छात्र के परिजनों ने फैसला लिया है कि अब वो स्कूल में नहीं पढ़ेगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीड़ित के पिता ने कहा है कि उन्होंने मैडम से समझौता कर लिया है। इस मामले में एनडीटीवी को अलविदा कह चुके वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार ने भी बयान दिया है। वहीं कुछ राइट विंग के लोग इस वीडियो के संबंध में क्या कुछ लिख रहे हैं, आइए बताते हैं। सिन्हा नाम के एक शख्स ने टीचर का बचाव करते हुए सोशल मीडिया पर लिखा, लड़की को होमवर्क ना करने की सजा दी गई, लेकिन मुस्लिम होने की नहीं। चूँकि शिक्षिका विकलांग थी, इसलिए वो अन्य छात्रों से अपने साथी सहपाठियों को थप्पड़ मारने के लिए कहती थी। इस घटना में कोई सांप्रदायिक एंगल नहीं था। वरिष्ठ पत्रकार वसीम अकरम त्यागी ने पुलिस का बयान पोस्ट करते हुए लिखा, मुजफ्फरनगर में जॉम्बी टीचर द्वारा बच्चे को पिटवाए जाने को तर्कसंगत ठहराते हुए मुजफ्फरनगर पुलिस के पुलिस अधीक्षक नगर सत्यनारायण प्रजापत साहब। पुलिस के इसी रवैये ने समाज में नफरती जॉम्बी पैदा किए हैं। डीजीपी यूपी काश एसपी साहब उस बच्चे का दर्द समझते। खुद को पत्रकार बताने वाले सुदर्शन न्यूज़ से जुड़े अभय प्रताप सिंह ने लिखा, मुजफ्फरनगर मामले में पुलिस ने किया बहुत बड़ा खुलासा। शिक्षिका तृप्ता त्यागी ने बच्चे को मुस्लिम होने के कारण नहीं, बल्कि पहाड़ा याद ना करने के कारण थप्पड़ लगवाया था। तृप्ता त्यागी ने कहा था कि मुस्लिम बच्चों की माएँ बच्चों पर ध्यान नहीं देती है, उनकी पढ़ाई का नाश हो जाता है। शिक्षिका तृप्ता तो मुस्लिम बच्चों की पढ़ाई के लिए चिंतित थी। शिक्षिका तृप्ता त्यागी ने बच्चों से थप्पड़ इसलिए लगवाया क्योंकि वो स्वयं दिव्यांग है, ठीक से चल फिर नहीं सकती। वहीं संबंध में देश के वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार ने एक पोस्ट में लिखा, मैंने बच्चे की पहचान उजागर ना हो इसलिए पहले का ट्वीट हटा दिया है। टीचर तृप्ता त्यागी के कहने पर जो छोटा सा बच्चा उठकर आता है और अपनी ही उम्र के मुस्लिम बच्चे को मारता है, उसके माता पिता को आगे आकर केस करना चाहिए कि तृप्ता त्यागी उनके मासूम बच्चे को हिंदू के नाम पर दंगाई बना रही है। सांप्रदायिकता बच्चे को मानव बम में बदल देती है। जिस बच्चे को मारा गया है वो इस सदमे के साथ कैसे अपना जीवन काटेगा, ये सोचने की बात है। उसे हम सभी का प्यार पहुँचे। जिस बच्चे के मन में टीचर ने नफरत का जहर भर दिया है, उस तक भी हम सभी का प्यार पहुँचे, ताकि वो इस नफरत से बाहर आए और दंगाई ना बने। सभी माँ बाप को सचेत हो जाना चाहिए कि एंटी मुस्लिम नफरत के नाम पर उनके बच्चों को दंगाई बनाने का कितने स्तर पर प्रयास चल रहा है। ये जहर कहाँ तक पहुँचा है? हर दिन इसका एक शर्मनाक सैंपल सामने आता है। गोदी मीडिया और व्हाट्सएप अंकिलों ने अपने ही बच्चों को दंगाई बनाने का जाल बिछा दिया है। दुखद ये भी है कि जिस बच्चे को धर्म के नाम पर मारा गया, उसके पिता को भरोसा नहीं है कि न्याय मिलेगा। चीफ जस्टिस बार बार न्यायपालिका में भरोसे की बात करते हैं। क्या न्यायपालिका इस पिता में अपना भरोसा बना सकती है? आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं, कमेंट में जरूर बताएँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर वायरल खबर हम आप तक पहुंचाते रहें।